नाम प्यारे साथियों, मैं ramniwasgiri। मित्रों, पिछले कुछ समय से हम sushumna जागरण पे सीरीज बना रहे हैं और उसमें हमने क्या किया कि जितना भी क्रियाएं हैं वो सब क्रियाएं आपको, वो सारी की सारी क्रियाएं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी की पूरी क्रिया करके समझा रहे हैं कि आपको कैसे करना चाहिए। क्योंकि अगर हम क्रिया पूरी करते हैं और पूरी क्रिया आप देख पाते हैं तो उससे क्या होता है, आपको ये पता लगता है कि हाँ स्टेप बाय स्टेप हमने कैसे चलना है और कहाँ पे शरीर को होल्ड करना है और कहाँ पे हमें इसे वर्क में लेना है। प्यारे साथियों, देखिए मैं आपके सामने जितने भी वीडियो बनाता हूँ, रखता हूँ, उन सब में जो रियल क्रियाएं हैं मैं वही देता हूँ। जो sushumna का जो मार्ग है इसमें क्या है कि क्योंकि आधार जो है वो sushumna है। अगर कुंडलिनी प्रवेश करती है तो sushumna में करती है, अगर जागृत होते हैं हमारे चक्र तो वो sushumna के माध्यम से होते हैं। तो प्यारे साथियों, जब तक रूट नहीं होगा, जब तक हमारे पास में पूरी तरह से मार्ग नहीं होगा, तो हम कहाँ पे काम करेंगे। इसलिए आपके सामने मैं वही चीज़ रखता हूँ जो रियल है, जो प्रैक्टिस में है, और जो लोग कागजों में यानी किताबों में पढ़ पढ़ के देखते हैं और वो बोलते जाते हैं पीछे से, वो अच्छा है कि बुरा है आपको कैसे पता चलेगा। लेकिन जो प्रैक्टिस मैं आपके सामने कर रहा हूँ वो प्रैक्टिस आप करिए और आपको निश्चित सफलता मिलेगी। आपके शरीर के अंदर बदलाव आने लग जाएंगे। अगर आपकी भाई किसी तरह के sushumna में आप प्रवेश नहीं भी कर पाते तो कम से कम शरीर तो रोगों से बच जाएगा। तो इसलिए आप पूरी तरह से मेरी पूरी वीडियो देखिए, पूरे स्टेपों को समझिए, उसके बाद फिर आप आगे निर्णय लीजिए कि मैंने आपके पास में क्या दिया, क्या आपके सामने मैंने रखा। प्यारे साथियों, एक काम करने के लिए अनेक क्रियाओं को करना पड़ता है। आज मैं आपके सामने ये बात खोल देता हूँ कि एक क्रिया को करने के लिए अनेक क्रियाएं करनी पड़ती है। हमने इस, अ, sushumna जागरण के, sushumna activation के छः पार्ट बनाए। इन छः के छः पार्टों में आप, अ, जहाँ पे भी आपको लगे कि हाँ इसमें कहीं त्रुटि है, कोई बात है, तो मुझे आप कमेंट करिए और ज़रूरत पड़ी तो सातवां पार्ट भी हम इसका रखेंगे। वैसे तो हमने कोशिश करी है कि छः पार्ट में पूरा हो जाए, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ती है तो सातवां भी रखेंगे। वो तो आगे फिर आप लोगों के ऊपर बात है कि आप क्या चाहते हैं।
प्यारे साथियों, मेरे सामने सदा से एक चैलेंज रहा। मैंने बचपन से, आज मैं एक छोटी सी बात बता दूँ, बचपन से मेरे मन में बहुत स्पष्ट रहा कि मैं उस शक्ति को पाऊँ जो शक्ति संसार में सबको संचारित करती है। उस इस संसार के अंदर ऐसा कौन सा मार्ग है जिससे मैं पाऊँ। साथियों, मैंने बहुत पहाड़ों की कंदराओं में तप किया, पहाड़ों की कंदराओं के साधुओं से मिला, संतों से मिला, साधकों से मिला, लेकिन इन सब में मिलने के बाद इन सबसे मिलने के बाद मैंने जो निष्कर्ष निकाला वो नि, वो निकाला क्योंकि मेरे को सात सारे मार्गों के लोग मिले, मेरे को भक्ति योग के मिले, कर्म योग के मिले, साधना के मिले और सेवा भाव के मिले, सब मार्गों के लोग मुझे मिलते गए। लेकिन मैंने जो पाया वो ये पाया कि जो योग है, योग के जैसा कोई दूसरा मार्ग नहीं है साधना के क्षेत्र में। और कुछ पाने के लिए, यानी अपने आप को आत्मा से परमात्मा से कनेक्ट करने के लिए, अपनी आत्मा को परमात्मा से कनेक्ट करने के लिए, वैसे तो कनेक्ट है ही, लेकिन उसका जो ये जीव है बीच में, ये जीव इसके अंदर तृष्णाएं आ जाती हैं, लालच आ जाता है और ये हमें भटकने भटकाने लगता है। तो प्यारे साथियों, मैंने देखा कि योग जो है, योग सर्वोत्तम है, इसलिए मैंने योग को धारण किया। वैसे तो मेरे बचपन से जब मुझे पता भी नहीं था योग क्या चीज़ है, तभी से हम लोग इस ओर चले गए थे और अनजाने में ही पता नहीं हम क्या क्या करते रहते थे उछल कूद। लेकिन योग मुझे शुरू से बहुत अच्छा लगा और जब मैंने बड़े बड़े संतों के दर्शन किए और मैं उनके बीच में गया, अपने गुरुजी के बीच में गया, आज भी मैं तो अपने गुरुजी के सामने आज भी धूल हूँ, धूल के समान हूँ। साथियों देखिए, बिना गुरु के कोई कुछ नहीं कर सकता। आप के सामने मैं जो भी क्रिया रखता हूँ वो बिल्कुल ऐसे रखता हूँ जैसे मैं आपको साक्षात बता रहा हूँ। आपकी कोई भी शरीर की हानि ना हो, आपके अंदर कोई भी त्रुटि ना आए, इसलिए मैं आपको सभी क्रियाएं बिल्कुल नियम से बताता हूँ और पूरी पूरी बताता हूँ। प्यारे साथियों, ये तीसरा भाग है sushumna activation का और इसमें हम आपके सामने कपालभाति के द्वारा, क्योंकि जब कपालभाति हम करते हैं तो हमारे जो गुदा मार्ग है इसमें अश्विनी श्वेता ही होने लगती है। जब अश्विनी श्वेता होने लगती है, जो मूलाधार है, मूलाधार से जब चोट पड़ती है तो sushumna के अंदर जो कुंडलिनी है हमारी, साढ़े तीन लपेटे लगा के नाभि हमारे मूलाधार के, और जो सोई होती है उसके ऊपर चोट पड़ती है और हमारी सभी नसें नाड़ियाँ, जितनी भी नसें हैं, हमारे लंग्स हैं, हमारा नोजल बोल है, हमारा मस्तिष्क है, हमारे उदर है, हमारा नाभि स्थान है, वो सारा का सारा इससे सुदृढ़ होने लगता है, यानी कि साफ होने लगता है। और जब वो साफ होगा, शरीर आपका निर्द्वंद होगा, जब इसमें कोई द्वंद्व नहीं होगा, तभी आप इस मार्ग में आगे बढ़ पाओगे। तो हम तीन तीन स्टेप एक सौ बीस बीस कपालभाति के इसमें लेंगे और कहाँ पे होल्ड करना, कैसे क्या है। और एक आप ऐसा कपड़ा लेके ज़रूर बैठिए साथ में, क्योंकि आपके नासिका से जो, क्यों जब हम कपालभाति करते हैं और जब आपकी नासिका से पानी बहने लग जाए, जब इसके अंदर से मल नीचे आने लग जाए, तो आप समझना कि आपकी कपालभाति परफेक्ट है और आप अपने मार्ग पे पूर्ण तरीके से अग्रसर हैं। देखिए, शरीर को बिल्कुल ढीला छोड़ देंगे और कमर गर्दन सीधी। ये यहाँ पे मेरे 120 स्ट्रोक हो गए। साथियों, जब हम थोड़ी स्पीड से कपालभाति को करते हैं तो जो हमारे लंग्स हैं उनकी ताकत बढ़ती है। आपने देखा हो कोरोना काल में उन्हीं लोगों की मृत्यु हुई जिनके लंग्स कमज़ोर पड़ गए और जो सांसों के ऊपर नियंत्रण नहीं रख पाए, उन्हीं लोगों को ये संसार छोड़ना पड़ा। प्यारे साथियों, कपालभाति जो है आपके गुदा मार्ग से लेके, यानी आपके मूलाधार से लेकर सहस्रार तक के जितने भी कफ के दोष हैं वो सारे ख़त्म करती है। आपकी हर शिरा को ताकतवर बनाती है, आपकी आंतों को ताकतवर बनाती है। जब आपकी आंतें ताकतवर होंगी तो आपको कब्ज नहीं होगा। जब आपका लीवर ताकतवर होगा आपको भूख की कमी नहीं होगी, यानी भूख अच्छी लगेगी। जब आपके लंग्स ताकतवर होंगे तो आपको सांस नहीं चढ़ेगा, आपको बीपी वगैरह की दिक्कतें नहीं होंगी, आपको कोई कफ के दोष नहीं होंगे। और साथियों, जब आपका मस्तिष्क अच्छी तरह क्लीन होगा, साफ होगा, तो प्यारे साथियों आपको अनिद्रा के दोष नहीं होंगे, आपको याददाश्त की प्रॉब्लम नहीं होगी और सारी बहुत सारी चीज़ें, आपकी कंट्रोलिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको कभी पैरालाइज नहीं होगा, आपको और दूसरे समस्याएं नहीं होंगे।
आपने देखा जो मैंने पहला स्टेप लिया, इसमें मेरे सांसें बिल्कुल क्लीन है, लेकिन आप धीरे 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 अंदर से पानी आने लग जाएगा। देखिए ये मेरे दो स्ट्रोक हो गए 120-20 के। आप इसमें देख, आपने देखा होगा इसमें मेरी जो नासिका की जो सांसों का जो स्वर है वो बदल गया, क्योंकि अंदर से पानी धीरे धीरे आने लग गया है। इसको आपने क्या करना है, ऐसे कपड़ा रखना है और उसको साफ करते जाना है। जितना भी आपके अंदर से, जितना भी आपके अंदर से जो कफ नीचे उतरेगा, ये पानी नीचे उतरेगा, ये समझ लेना ये जहर है। यही हमारे जो टॉक्सिन है हमारे बॉडी के अंदर वो है, ये जो हमें कमज़ोर करती है, हमारे शरीर को रोगी बनाती है। प्यारे साथियों, और कोई भी माध्यम नहीं है जो आप इसको बाहर निकाल सके सिवाय इस क्रिया के। ये कपालभाति इसको आपको तेज़ी से करना पड़ेगा और इसी से आपको पूरे शरीर के अंदर जब आप स्ट्रोक मारते हैं तो आपके अश्वनी, आपकी वज्रोली, आपकी खेचरी इसमें श्वेता बढ़ने लगती है, आपके बंद श्वेता बढ़ने लगते हैं। और साथियों एक बात और बता देता हूँ, sushumna पे ही आधारित है सारा कुछ, सारे चक्र जो है वो भी sushumna पे आधारित है। जितना भी आपकी जो समाधि है वो भी sushumna पे आधारित है, आपके प्राणायाम पे आधारित है।
आप देखते हैं इसमें लास्ट में श्वासों के स्वर बदल जाते हैं, क्योंकि जैसे जैसे हमारे नोजल बोल से पानी नीचे आने लगता है ऐसे ऐसे इसकी आवाज़ में फ़र्क पड़ जाता है। और जैसे जैसे इसका पानी नीचे आएगा ऐसे ऐसे आपका मस्तिष्क हल्का होने लग जाएगा, आपकी आंखों की रोशनी बढ़ने लग जाएगी, आपकी आवाज़ अच्छी होने लग जाएगी, आपको भूख अच्छी लगेगी, नींद बहुत अच्छी आएगी बहुत, और आपको भूलने की जो समस्या है वो भी ठीक होने लग जाएगी। और दूसरी बात यह है कि आपको सिर दर्द, माइग्रेन आदि के रोग कभी नहीं होंगे। साथियों, तीन स्ट्रोक मेरे एक सौ बीस बीस के इस पद पे हो गए और तीन में इसको दूसरे पद पे, यहाँ पे मैं पद्मासन को बदल दूंगा। ये देखिए ऐसे, ये ऐसे ले लिया और ये ऐसे, यानी जो पैर पहले नीचे था वो ऊपर हो गया और जो ऊपर था वो नीचे हो गया। इसको हम पद्मासन, क्योंकि एक ही आसन में सारे स्ट्रोक नहीं करने चाहिए, आधे स्ट्रोक हमने ईड़ा पे करने चाहिए यानी वाम अंग पे करने चाहिए और आधे स्ट्रोक हमें दक्षिण अंग पे करने चाहिए यानी पिंगला पे करने चाहिए। साथियों देखिए, धैर्य बहुत बड़ी चीज़ है, धैर्य आपको रखना पड़ेगा और धैर्य से ही आपको ये जीवन जीना पड़ेगा, धैर्य से ही साधना होती है। और कोई कहने लग जाएगा, एक साधक का मेरे पास में कमेंट आया, बोला जी मेरे को एक महीने में जागृत करना है कुंडलिनी को, अपने मूलाधार को। मैंने कहा भाई धीरे चलो, धीरे चलो, धीरे चलोगे तभी आपको सुरक्षित मंजिल मिलेगी, अन्यथा नहीं मिलेगी। साथियों, ये छीनने की चीज़ नहीं है, ये पाने की चीज़ है। ये छीना नहीं जा सकता, इसको पाया जाएगा।
ये मेरा चौथा स्टेप हो गया कपाल भांति का। ये मेरा 120 बीस के चार स्ट्रोक हो गए, यानी कि तीन वाम अंग पे और एक दक्षिण अंग पे। साथियों, जब आपका मस्तिष्क की सभी सिराएं क्लीन हो जाती हैं, साफ हो जाती हैं, क्योंकि मस्तिष्क भी हमारा कफ से लिपट जाता है और इसके इसके अंदर भी हल्की हल्की मूवमेंट होती रहती है, क्योंकि जिस जैसे जैसे हमारे नाभि मंडल वायु को पुश करता है, ऐसे ऐसे पूरे शरीर को ब्लड का संचार मिलता है, वायु का संचार मिलता है, जल का संचार मिलता है। तो जहाँ पे कोई संचार जाएगा तो कंपन तो होगा, तो हमारा मस्तिष्क भी हल्के हल्के कंपन करता है और इसके अंदर जो कफ होता है वो इसके ऊपर परत बन जाती है, और जब इसके ऊपर कफ की परत होती है तभी हमें हमारी जो सोचने की शक्ति है वो कम होती है, भूलने की आदत ज़्यादा हो जाती है, आँखों की रोशनी गिरने लगती है, आँखों की रोशनी, क्योंकि जब हमारे शरीर के अंदर कोई कफ की अधिकता हो गई तो हमारी शिराओं के अंदर ये कफ सूखने लगता है, और जब कफ सूखने लगता है तो ये हमारे ब्लड को गाढ़ा करता है, ब्लड भी गाढ़ा होता है इससे, और साथियों वो धीरे धीरे नसों में जमने लगता है। जब वो जमने लगता है तो आपको अनेक रोग होते हैं। जब आंखों के अंदर जमता है तो आंखों की जो रोशनी है वो कम होती है, इसके अंदर मोतियाबिंद होने लगता है और दूसरे काम होने लगता है, आपकी दृष्टि मंद होने लगती है। जो वो डॉक्टर झिल्ली निकालता है इसके अंदर से ऑपरेशन के द्वारा, तो वो क्या है? वो कफ ही तो है। जिन लोगों को अंदर पथरी होने लगती है तो पथरी क्या है? पथरी आपस में जो कण जुड़ते हैं तो बगैर कफ के तो जुड़ेंगे नहीं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो कफ के ही, क्योंकि कफ से मैंने बहुत बार आपको कहा कि कफ से ही हम जीते हैं, कफ से ही मरते हैं, कफ ही मौत होती है हमारी। जब हम किसी के श्वास निकलते हैं, जब उसकी बुढ़ापा आने लगता है तो उसके हृदय में, उसके लंग्स में, उसके गले में कफ की अधिकता हो जाती है और वो मूवमेंट नहीं करने देता और हमें श्वास नहीं आता। <coughs> साथियों, परमात्मा इतना निर्दयी नहीं है कि वो आपको इतनी सी उम्र दे के भेजे। परमात्मा का जो हृदय बड़ा विशाल है, वो हम सब का पिता है, वो आपको कोई भी चीज़ कम नहीं देता। साथियों, कोई ना कोई शरीर के अंदर दोष उत्पन्न हो जाता है और हम अल्प आयु में ही चले जाते हैं। योग आपको जीवन देने वाला मार्ग है। आपने सुना होगा बहुत से लोग हैं जो अमर हो गए, हनुमान जी, अश्वत्थामा, कृपाचार्य, आल्हा, उधल, भरथरी, गोपीचंद, और जितन जिनको हम जानते नहीं, अनेक इस पृथ्वी पे, ये पृथ्वी भरी पड़ी है उन अमर लोगों से। और बहुत सी जगहों में तो क्रिया योग में बाबा जी का भी नाम आता है। तो प्यारे साथियों, ये सब संभव है। ये मेरा यहाँ से पांचवा स्ट्रोक, ये मेरा पांच स्ट्रोक पूरे हो गए। आपको हर बार किसी किसी जो शुरू में तो पहले स्ट्रोक में ही आने लग जाएगा, अन्यथा दूसरे तीसरे स्ट्रोक में आपको ऊपर से पानी आने लग जाएगा नाक से, और इसको आप साफ करते रहिए और हैवी हैवी स्ट्रोक मारते रहिए।
जीवन का जितना भी व्याधि है, जितने भी रोग हैं, सब आपके शरीर से दूर हो जाएंगे। ये मैं वचन देता हूं आपको। आपको कोई रोग नहीं रहेगा। आपको ना कोई बीपी, ना शुगर, ना थायराइड, ना सर्वाइकल, ना कोई और रोग। देखिए, लंबे लंबे रोग गिनवाने की मुझे आवश्यकता नहीं है। सर्व रोग हारक है योग। कोई भी रोग नहीं होगा आपको। आप इस जीवन को ऐसे जिएंगे जैसे अनमोल चीज मिल गई हो आपको, जैसे आप अमृत का पान कर गए हो, जैसे आपको संसार का सब कुछ मिल गया हो। पहला सुख निरोगी काया, उसके बाद धन माया पुत्र आदि आते हैं। सबसे पहले आप श्वास लेना चाहते हैं, सबसे पहले आप जीना चाहते हैं। इसलिए जीने का अगर कोई मार्ग है तो वो योग है। छठा स्ट्रोक आप देख रहे हो, हर बार ऊपर से पानी आ रहा है और ये पानी जितना निकलेगा, जब तक ये निकले इसको निकालते जाइए। कभी कभी तो ये पूरा भी नहीं होने देगा, आपको बीच में ही रुकना पड़ेगा। ये हो गए पूरे छः स्ट्रोक, 120 20 के छः राउंड हो गए हैं। आप देखियो साथियों, जब आप इसको पूरे पूरे को कर लेंगे, आपके अगर आप करते हैं तो मुझे कमेंट में बताइए कि आपको क्या क्या अनुभव हुए, और जो नहीं करते पहली बार करे वो 120 20 का स्ट्रोक शुरू करे, पहले 120 20 20 दोनों पद से, फिर एक सौ यानी दो दो राउंड, फिर तीन तीन, फिर चार चार, पाँच पाँच भी कर सकते हैं आपकी सामर्थ्य के अनुसार। लेकिन जिनको हाई बीपी है, जिनको हार्ट की सर्जरी है, वो बहुत सावधानी से करें, थोड़ा थोड़ा करें, उनको ज़्यादा नहीं करना, बहुत हल्का हल्का करना है। ऐसी बात नहीं है कि आप दस बीस स्ट्रोक ले लेंगे, आप पचास सौ स्ट्रोक ले लेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन हल्के हल्के ले, ऐसे जिनको सर्जरी हो रही है उनके लिए है ये इतने छोटे छोटे। आप देखेंगे कुछ समय, कुछ महीनों के बाद आपका शरीर पूरी तरह से, आप भूल जाओगे कि आपको कोई हार्ट की प्रॉब्लम कभी हुई थी, आपकी कोई सर्जरी हो रही है, आपको कुछ और हो, आप कोई बीपी की दवाई खाते हैं, आप हार्ट की दवाई खाते हैं, धीरे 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 सब ठीक होने लग जाएगा। आपका हार्ट दोबारा से फिर जवान होने लग जाएगा। आपको हर रोग से छुटकारा देता है योग। जब आप निरोग होंगे तभी आपकी साधना होगी, तभी आपका ध्यान लगेगा, तभी आपके अंदर। अब हम कल्पनाओं में बहते जाए, कहीं हम समुद्र देख रहे हैं, सम, आकाश देख रहे हैं, पृथ्वी देख रहे हैं और मनचाही चीज़ें देख रहे हैं, वो आप, आप कल्पना में बह रहे हो। जब तक आपके बजरोली खेचरी सिद्ध ना हो जाए, जब तक आपका वीर उधरगामी ना हो जाए, जब तक उधरगामी आपका वीर नहीं होगा, आपका वीर्य उधर ऊपर नहीं चढ़ेगा, जब तक आपके पल्ले कुछ भी नहीं है। जब तक, हाँ, जब आप पूरी तरह से निरोग हो जाएं, जब आपके अंदर पूरी शक्तियां विराजमान हो जाए आपके शरीर की, आपका शरीर लगने लगे, आप चले तो कदम आपके उठें, ऐसे उठे जैसे फूलों पे चल रहे हों, और कोई आपको अगर बैक से देखता है, कोई पीछे आपके आ रहा है तो देख के कोई योगी जा रहा है, कोई पुरुष जा रहा है, कोई महापुरुष जा रहा है, ऐसा आपके बारे में थिंकिंग हो, आपका शरीर बिल्कुल सीधा हो, उसके अंदर कोई झुकाव ना हो, ऐसा जब आपका शरीर होगा तब आप समझना आपको योग सिद्ध हो रहा है धीरे धीरे। लेकिन योग सिद्ध का मतलब ये नहीं कि आप सब कुछ खाते जाएं, आपको बहुत अल्प आहार लेना है, डेली आपको अपने शरीर को शुद्ध करना है और धीरे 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 sushumna में प्रवेश की ओर। यह हमारा तीसरा पार्ट है।